नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Super Technicals पर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप घर बैठे-बैठे ऑनलाइन अपने फ़ोन से SBI credit card के लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं और 80% चांस है कि आपका कार्ड अप्रूव हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए आपको अपना गूगल या क्रोम ओपन कर लेना और यहाँ पे सर्च करना है SBI credit card apply online। ठीक है, ये लिख के सर्च करेंगे, SBI credit card apply online लिख के सर्च करना। सॉरी, मैं यहाँ पे वर्ड लिख दिया हूँ, यहाँ पे आपको कार्ड लिखना है तो कार्ड लिखेंगे और सर्च करेंगे। देखिए तो ये पेज आ जाएगी, ये ऑफिशियल वेबसाइट है तो इसको हमको टैप करके ओपन करना है। ठीक है, टैप करेंगे इस वेबसाइट को, देखिए ये आ जाएगी आपके सामने, इस प्रकार का पेज आएगा, होम पेज। अब आपको इस पेज को ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। ठीक है, ऊपर की ओर थोड़ा स्क्रॉल करते हैं, देखिए ऊपर की ओर स्क्रॉल करेंगे। अब यहाँ पे आपको स्टार्ट अप्लाई जर्नी के ऊपर टैप करना है, टैप करेंगे। अब यहाँ पे आपको इस पेज में आपको तीन ऑप्शंस मिलेंगे, पर्सनल डिटेल फिल करने का, प्रोफेशनल डिटेल फिल करने का और केवाईसी डिटेल फिल करने का। इन तीन स्टेप्स में आपका ये प्रोसेस कंप्लीट होगा। तो सबसे पहले हम ये पर्सनल डिटेल वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करेंगे और इसके बाद हम यहाँ पे अपनी पर्सनल डिटेल देंगे। ठीक है, यहाँ पे देना आपको first name, last name, middle name और उसके बाद आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल करके नीचे I have read के ऊपर टर्म एंड कंडीशन के ऊपर टिक लगाएंगे और उसके बाद इस पेज को कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, तो चलिए पहले हम ये चीज़ कर लेते हैं। अपना first name, last name, middle name fill कर लेंगे और मोबाइल नंबर फिल करने के बाद टिक लगा लेंगे एंड then continue करेंगे। जब कंटिन्यू करेंगे तो ये नेक्स्ट पेज पे रिडायरेक्ट होगा। यहाँ पे ओटीपी आएगा, ओटीपी आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पर आपके शहर का पिन कोड यहाँ पे फिल करना है, जिससे वेरीफाई करेंगे कि वहाँ पे ये सर्विस अवेलेबल है कि नहीं है, तो ही ये आगे प्रोसेस होगा। अगर सर्विस अवेलेबल होगी तो ये आपको नेक्स्ट पेज में ले आएगा। ठीक है, देखिए इस पेज में अब सिंपली आपको इसको आगे प्रोसेस कर देना, कंटिन्यू करेंगे। अब आपसे आपका यहाँ पे पैन कार्ड मांग रहा है, तो पैन कार्ड और डेट ऑफ बर्थ जो आपके पैन कार्ड में होगी वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। ठीक है, चलिए मैं इसको फिल कर ले रहा हूँ। अपना पैन कार्ड नंबर और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे फिल करेंगे। ठीक है, उसके बाद आगे कंटिन्यू करेंगे। चलिए कंटिन्यू करेंगे। इसके बाद आपसे आपकी माता का नाम पूछेगा और एक ईमेल आईडी पूछेगा, तो वो आपको फिल करना है और नीचे यहाँ टिक लगा के आगे कंटिन्यू करेंगे। अब इस पेज में आपसे आपकी प्रोफेशनल डिटेल पूछ रहा है, तो यदि आप रिटायर्ड वाला ऑप्शन चूज़ करते हैं लास्ट वाला, तो यह अधिकतर रिजेक्ट कर देते हैं। और यदि सेल्फ एम्प्लॉयड को पूछते हैं तो बहुत सारे पेपर वर्क्स की ज़रूरत होती है, तो हम सिंपली यहाँ पे ये सैलरीड वाला ऑप्शन चूज़ करेंगे। ठीक है, पहला वाला ऑप्शन के ऊपर टैप करेंगे। इसकी प्रोसीजर मैं आपको आगे बताऊंगा। अब यहाँ पे आपको यहाँ पे सिंपली किसी भी कंपनी का नाम दे देना है जो आपके घर के आसपास हो, बड़ी कंपनी। ठीक है, वो कंपनी का नाम दे देंगे। उसके बाद आपको यहाँ नीचे आपका जो भी डेजिग्नेशन एक चूज़ कर लेंगे, सेल्स मैनेजर या आर एम रिलेशनशिप मैनेजर, कुछ भी एक चीज़ फिल करेंगे और, और आगे प्रोसेस करेंगे, ठीक है। अब आपको ये डिजी लॉकर से आपकी के वाई सी वेरीफाई करने को बोल रहा है, तो आपका अकाउंट ना हो तो भी आप सेम प्रोसीजर से करेंगे, या आगे जाके प्रोसेस हो जाएगा, ठीक है। चलिए पेज को आगे हम स्क्रॉल करते हैं और आगे प्रोसेस करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर फिल कर देना और उसके बाद ये कैप्चा यहाँ पे फिल करके आगे कंटिन्यू करेंगे। अब एक ओटीपी आएगा आधार की ओर से, तो ओटीपी आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। ओटीपी आप सबमिट करेंगे। अब यहाँ आपसे परमिशन मांग रहा है तो आपको अलाउ कर देना है परमिशन को, परमिशन आप अलाउ करेंगे। अब यहाँ पे जो आधार में जो आपका एड्रेस होगा वो यहाँ पे शो होगा, तो वेरीफाई करने के बाद आप आगे कंटिन्यू कर देंगे, ठीक है। अब आपको शो करेगा कि ये वाला कार्ड आपको अप्रूव हो सकता है, जो भी कार्ड अवेलेबल होगा उसके पास में तो कार्ड शो होगा, तो आपको सेलेक्ट कर लेना। अब आपको यहाँ पे सेल्फी लेने के बोल रहा था, इस प्रकार एक आप अपने कैमरे से अपनी सेल्फी ले लेंगे लेटेस्ट और उसके बाद सबमिट करेंगे। अभी यहाँ आपसे एक बैंक अकाउंट मांगा जा रहा है जिसमें ये एक रुपये क्रेडिट करेंगे और उसके बाद एक एक रुपया डेबिट करेंगे, जिससे आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा बैंक डिटेल का। तो चलिए आगे प्रोसेस करते हैं। और इसके बाद यहाँ ऊपर आपको आपका नाम दे देना है, देन अकाउंट नंबर दे देना है और फिर अकाउंट नंबर को दोबारा से री एंटर करेंगे और आईएफएससी कोड दे देंगे, तो ये आपके अकाउंट में एक रुपये क्रेडिट करेंगे। इसके बाद ये नेक्स्ट प्रोसेस में इसको डेबिट करने करेंगे। तो चलिए हम कंटिन्यू करते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। अब यहाँ पे आप नेट बैंकिंग या यूपीआई दोनों के द्वारा ही एक रुपये ट्रांसफ़र वापस से कर सकते हैं। तो यहाँ मैं यूपीआई चूज़ करूँगा, यूपीआई आईडी यहाँ पे देंगे और मेक पेमेंट के ऊपर टैप करेंगे, ठीक है। यूपीआई आईडी फिल कर देंगे। अब उसके बाद अपने यूपीआई में जाएंगे और यहाँ पे एक रिक्वेस्ट आएगी, तो आपको सिंपली पे के ऊपर टैप कर देना है और उसके बाद यूपीआई पिन फिल कर देंगे और आपकी जो डेबिट की जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगी। देखिए एक रुपये उसको वापस मिल जाएगा और आपकी केवाईसी कंप्लीट हो जाएगी। अभी इस पेज में आपको आपकी credit card की लिमिट शो होगी, उसका एनुअल फ़ी जैसे यहाँ पे चार सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी है और उसकी जो रिन्यूअल फ़ी है वो शो होगी। अब इस कार्ड में एक चीज़ बढ़िया है कि आप यदि एक लाख से अधिक का ट्रांजैक्शन कर देते हैं साल भर में तो आपकी जो एनुअल फ़ी है वो रिवर्ट हो जाएगी। और जब आप फर्स्ट टाइम ट्रांजैक्शन करेंगे, यदि तीस दिनों के भीतर किया तो आपको पाँच सौ का अमेजन का वाउचर मिल जाएगा। तो ये दोनों ही चीज़ें आपकी फ्री हो जाएंगी, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स एप्लीकेशन को सबमिट करते हैं। जैसे ही सबमिट करेंगे आपका वर्चुअल कार्ड आपकी स्क्रीन पे दे दिया जाएगा, तो आप उसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए सबमिट करेंगे। देखिए इस प्रकार आपका वर्चुअल कार्ड यहाँ पे शो करेगा और ये पाँच से सात दिनों के भीतर में आपका फिजिकल कार्ड भी आपको सेंड करेंगे। अब यदि आप इस वर्चुअल कार्ड को एक्टिवेट करना चाहते हैं तो एक्टिवेट कार्ड यूजेज के ऊपर यहाँ नीचे टैप करेंगे, तो टैप करेंगे तो आपको ऑप्शन देगा यहाँ पे इस प्रकार का। तो आप यदि चाहें तो इसका डोमेस्टिक ऑनलाइन ट्रांजैक्शन इनेबल कर सकते हैं और इनेबल जैसे ही करेंगे टैप करके तो इस प्रकार आपका कार्ड एक्टिव हो जाएगा। तो इस प्रकार फ्रेंड्स हम घर बैठे बैठे SBI कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching video.